हेलो दोस्तों, मैं उमा शंकर आपको चैनल ट्रिकी बाय विश्व गुप्ता में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं नौवीं वर्ग में पढ़ने वाले विद्यार्थियों के लिए साइंस का एमसीक्यू क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो आपको फाइनल एग्जाम 2024 में तहलका मचा देगा। दोस्तों, यह क्वेश्चन बहुत ही वायरल क्वेश्चन है, इसीलिए इसको शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को शेयर कर दीजिएगा और जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आज मैं बहुत ही साधारण ढंग से साइंस का एमसीक्यू क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर कुछ सामान्य निर्देश दिया गया है। इसमें कह रहा है कि कुल 40 प्रश्न होंगे, सभी प्रश्नों के उत्तर देना अनिवार्य है। प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित किया गया है, जबकि प्रत्येक प्रश्न के चार विकल्प दिए गए हैं, सही विकल्प का चयन करना है। इसके साथ ही बताया है गलत उत्तर के लिए कोई अंक नहीं कटेंगे, अर्थात आप 40 में 40 क्वेश्चन जरूर बनाइएगा। अगर आपको आता है तब भी, अगर नहीं आता है तो आप तुक्का भी मार सकते हैं, लेकिन 40 के 40 क्वेश्चन बनाइएगा, क्योंकि आपको इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, गलत उत्तर के लिए कोई अंक नहीं कटेगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन नंबर पहला देखते हैं। तो क्वेश्चन हमारा कह रहा है एक वस्तु आर त्रिज्या के वृत्ताकार पथ में घूम रही है, आधे वृत्त के, के बाद उसका विस्थापन क्या होगा। तो इसका विस्थापन ज्ञात करने के लिए कह रहा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 2R। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है वेग में प्रति सेकंड परिवर्तन की दर कहलाती है, क्या कहलाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी त्वरण। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किसकी एसआई मात्रक मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी त्वरण का एसआई मात्रक मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर होता है। इसके बाद कह रहा है दूरी समय ग्राफ का ढलान किसका मान, आ, मान बताता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वेग। इसके बाद नेक्स्ट है न्यूटन का गति का प्रथम नियम से किसकी परिभाषा मिलती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जड़त्व का। इसके बाद हम लोग ने इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसी पिंड का जड़त्व निर्भर करता है, किस पर निर्भर करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वस्तु का द्रव्यमान पर।
अगला क्वेश्चन कह रहा है, न्यूटन का गति का कौन सा नियम बल की परिभाषा देता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, न्यूटन की गति का दूसरा नियम जो होता है एफ बराबर एम ए, अर्थात फादर बराबर माँ, आप याद कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, 10 मीटर प्रति सेकेंड की गति से चलने वाला 0.5 किलोमीटर ग्राम द्रव्यमान वाला पिंड का संवेग क्या होगा? जिसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 0.5 किलोमीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जब कोई बस विराम से चलती है तो अचानक उस पर खड़े यात्री बस में पीछे की ओर झुक जाते हैं, यह किस नियम का उदाहरण है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, न्यूटन का गति का प्रथम नियम। अगला क्वेश्चन कह रहा है, कार्य की एसआई मात्रक क्या होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जूल होता है। इसके बाद नेक्स्ट है, चंद्रमा पर किसी पिंड का द्रव्यमान 40 किलोमीटर किलोग्राम है तो पृथ्वी पर उसका भार कितना होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 400 किलोग्राम, क्योंकि यह 10 गुना होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जब कोई पिंड कंपन करता है तो यह आसपास की हवा को संपीड़ित करता है और एक उच्च घनत्व क्षेत्र बनाता है जिसे खाली स्थान के रूप में कहा जाता है। तो क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, संपीड़न। अगला क्वेश्चन है, वह घटना जहां उत्पन्न ध्वनि परावर्तन के कारण पुनः सुनाई देती है क्या कहलाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गूंज। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पदार्थ में कणों के बीच आकर्षण बल सबसे कम होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, carbon dioxide. इसके बाद इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस तापमान पर पानी ठोस और तरल दोनों अवस्था में पाए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 0 डिग्री पर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, 100 ग्राम जल में 20 ग्राम चीनी मिलाया जाता है तो उस विलयन की सांद्रता प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सिक्स पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत। इसको निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो विलयन की सांद्रता बराबर होता है, दोनों को जोड़ देंगे, इसके बाद भागा देने पर देने पर जो मान आता है वही आपका आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट कह रहा है घनत्व का एसआई मात्रा क्या होता है, जिसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी केजी घन मीटर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए कौन गुणधर्म निलंबन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह एक विषमांगी मिश्रण होता है। निलंबन कैसा मिश्रण होता है? विषमांगी मिश्रण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपूर तथा नमक के मिश्रण को किस विधि द्वारा अलग किया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ऊर्ध्वपातन। इसके बाद नेक्स्ट है, द्रव्यमान संख्या बराबर होती है, किसके बराबर होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B electro proton neutron के बराबर होती है। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट कह रहा है एन एच थ्री का आणविक द्रव्यमान क्या होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सत्रह। चलिए सबसे पहले हम लोग नाइट्रोजन को जानते हैं, तो नाइट्रोजन का कितना होता है आप जान रहे होंगे तो बता सकते हैं आठ होता है, तो आठ दूनी के सोलह हो जाएगा, जबकि हाइड्रोजन का एक होता है तो एक गुने तीन करें तो आपका सात चौदह और तीन सत्रह, राइट आंसर सत्रह हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थिर अनुपात का नियम या निश्चित अनुपात का नियम क्या कहलाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, रासायनिक पदार्थों में तत्व हमेशा द्रव्यमान के अनुसार निश्चित अनुपात में उपस्थित होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन छत्तीस ग्राम जल का सही प्रतिनिधित्व करता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए टू मोल। इसके बाद नेक्स्ट है, न्यूट्रॉन पर खाली स्थान आवेश रहता है, तो कितना आवेश रहता है, कौन सा आवेश रहता है, तो जीरो डिग्री रहता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन कह रहा है अल्फा कण क्या है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी धनावेशित हीलियम परमाणु। इसके बाद नेक्स्ट है, किसी तत्व के समकालीनों समकालिक सम समस्थानिकों के द्रव्यमान में अंतर खाली स्थान के भिन्न संख्या के कारण होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए न्यूट्रॉन।
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, कोशिका भित्ति बनी होती है, किससे बनी होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सेलुलोज लोज से। इसके बाद नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस कोशिकांग को अपना डीएनए तथा राइबोसोम होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी प्ला प्लास्टिड। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, किसी कोशिका में 16 क्रोमोसोम है, उस कोशिका में अर्धसूत्री विभाजन के फल स्वरूप बने संतति कोशिकाओं में कितनी क्रोमोसोम होगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आठ। इसके बाद नेक्स्ट है, दिए गए चित्र किस ऊतक का है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पैरेन्काइमा। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, बादाम का छिलका किस ऊतक का बना होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी स्क्लेरेन्काइमा। इसके बाद नेक्स्ट है, मांसपेशियों को अस्थियों से जोड़ने वाली संयोजी ऊतक को क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कंडरा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवों के जीवों के वर्गीकरण के लिए सर्वाधिक मूल्यभूत लक्षण क्या हो सकते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उनकी कोशिका संरचना। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीलहरित शैवाल किस वर्ग में आते हैं? तो इसका राइट इस, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मोनेरा। इसके बाद नेक्स्ट है, जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आर्थ्रोपोडा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए दिए गए कौन से रोग वायरल वायरस से होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कोरोना। इसके बाद नेक्स्ट है, संक्रामक रोग के उदाहरण दे। तो संक्रामक रोग के आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी क्षय रोग। इसके बाद नेक्स्ट है, ग्रीन हाउस गैस है, कैसा गैस है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number T C carbon dioxide C O two. इसके बाद नेक्स्ट है, दिए गए पोषक पदार्थों में पौधों के लिए कौन बृहत पोषक पदार्थ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए नाइट्रोजन।
इसके बाद नेक्स्ट है, वायुमंडल में पाए जाने वाले ऑक्सीजन के विषैले अणु को क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B ozone. Ozone का सूत्र सी ओ थ्री होता है, सॉरी इसका सूत्र होता है ओ थ्री। इस तरह से मैंने आप लोग को नाइन्थ क्लास का एमसीक्यू क्वेश्चन सॉल्यूशन किया हूँ। इसी तरह से आपको और भी एमसी एमसीक्यू क्वेश्चन देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, बेस्ट ऑफ लक।